नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप Moto G twenty four power mobile में किसी भी apps को कैसे लॉक कर सकते हो। साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि कैसे आप अपने app lock में fingerprint को ऐड कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो किसी भी apps को लॉक करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों आपके सेटिंग में ऐसी ऐसी कोई भी ऑप्शन नहीं है जहाँ से आप किसी भी apps को लॉक कर पाओ। तो आपको प्ले स्टोर में आ जाना है और यहाँ पर सर्च पर क्लिक करना है और सर्च पर लिख देना है fingerprint app lock. बहुत ही ध्यान से देखना, तभी आप जो है app lock कर पाओगे। तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन आ जाएगी, app lock fingerprint, इसका नाम है। देखिए एस पी सॉफ्ट कंपनी की ये ऐप है, इसी को आपको इंस्टॉल करना है क्योंकि ये बहुत ही बेस्ट काम करती है। तो आपको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है। ओपन करते ही ये अलाउ का ऑप्शन आएगा तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर कोई भी एक पासवर्ड आप रख लीजिए और राइट के निशान पर क्लिक कर दीजिए। फिर फिर से वही पासवर्ड डाल करके कंफर्म कर दीजिए। इतना करने के बाद प्लस का आइकन आ जाएगा, इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ से जिस भी apps को आप लॉक करना चाहते हो उसको यहाँ से लॉक कर लीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर फेसबुक को लॉक कर ले रहा हूँ। इसको लॉक करने के बाद प्लस के आइकन पर चले जाना है आपको और ओके कर देना है। ओके करने के बाद इसको परमिशन दे देना है app lock को। तो यहाँ पर देखिए app lock है, इसको मैं परमिशन दे रहा हूँ। फिर से ओके करेंगे और फिर से परमिशन दे देंगे। इतना करने के बाद ओके करेंगे और यहाँ पर अलाउ कर देंगे। अभी दोस्तों आपका app lock सेट हो चुका है, फेसबुक पर लॉक लग चुका है। अभी आपको fingerprint को ऐड करना है तो क्या क्या करना है, यहाँ पर सेटिंग पे जाना है और यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा पासवर्ड सेटिंग, इस पर जाना है और यहाँ पर fingerprint को यहाँ पर जो है फिंगर को इनेबल कर देना है। अगर आपका fingerprint पहले से ऐड होगा तो यहाँ पर ओके हो जाएगा, लेकिन अभी मेरा fingerprint ऐड नहीं है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले fingerprint को ऐड कर लेना है, उसके बाद यहाँ पर इसको इनेबल कर देना। तो इस तरीके से आपका app lock में fingerprint लग जाएगा। तो यहाँ पर मैंने फेसबुक को लॉक किया था तो देख पा रहे हो कि फेसबुक पर लॉक लगा हुआ है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो है app lock सेट कर सकते हो।